नमस्कार, सुप्रभात। आप सभी का दिन शुभ एवं मंगलमय हो। SWAROOP AYURVEDIC CLINIC के रोजाना के सुविचार की इस श्रृंखला में आज दिनांक 26 मई 2021 को हम आपसे बात करने जा रहे हैं कि विटामिन सी की हमारे शरीर में क्या इंपॉर्टेंस है और इसके साथ साथ ही COVID-19 जैसी पेंडेमिक कंडीशन में COVID-19 INFECTED PATIENTS में विटामिन सी देने का क्या रोल है, क्या वाकई ही इसे, अ, COVID-19 डिजीज़ के केस में लेना ज़रूरी है और अगर ज़रूरी है तो कितना ज़रूरी है और क्यों ज़रूरी है, इस बारे में जानेंगे आज हम अपने इस वीडियो में। तो चलिए आइए अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और इस वीडियो में, अ, हम जो पॉइंट्स कवर करने जा रहे हैं वो ये, सबसे पहले तो हम आपसे इस बारे में बात करेंगे विट-, अ, इसमें वीडियो में कि आखिर विटामिन सी है क्या और इसकी Daily Requirement क्या है। साथ ही साथ हम अपने दूसरे पॉइंट पे आएंगे कि विटामिन सी की ह्यूमन बॉडी में क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों ज़रूरत होती है विटामिन सी की, हमारे शरीर में क्या रोल दिखाता है अपना। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि विटामिन सी की डेफिशिएंसी क्या होती है, यानी किन साइन और सिम्टम्स को देख के, किन लक्षणों को देखकर हमें ये पता चलेगा कि हमारे शरीर में विटामिन सी की कमी हो रही है। और इसके बाद हम आपसे बात करेंगे कि विटामिन सी की जो है, अ, देना कितना ज़रूरी है COVID-19 से INFECTED PATIENTS के केस में और क्यों ज़रूरी होता है, क्या रोल होता है इसका COVID-19 के केसेस में। और लास्ट में हम बात करेंगे किस DIET के द्वारा जो है वो हम विटामिन सी की डेफिशिएंसी, अ, को या फिर इसकी Requirement को सप्लीमेंट ना लेकर केवल DIET के द्वारा, किस किस DIET के द्वारा इसकी कमी को हम पूरा कर सकते हैं। तो चलिए आइए, अ, अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले पॉइंट के साथ में। और हमारा पहला पॉइंट है कि आखिर विटामिन सी है क्या और इसकी Daily Requirement क्या होती है। तो एक्चुअल में विटामिन सी जो होता है इसे हम एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं और ये जो है बहुत सारे फूड्स में पाया जाता है एंड इवन इसके साथ साथ ये मार्केट्स में जो है वो डाइटरी सप्लीमेंट के रूप में भी मिलता है। ये हमारे शरीर का एक एसेंशियल न्यू-, अ, न्यू-, वो न्यूट्रिएंट है जो कि हमें लिए बेहद ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये तो हुआ कि विटामिन सी आखिर होता क्या है, और लेकिन अब हम बात करेंगे कि इसकी Daily Requirement क्या है विटामिन सी की, कितना चाहिए होता है हमें विटामिन सी डेली, कितनी मात्रा में। तो अगर हम बात करें एडल्ट्स की तो मैन में यानी मेल पर्सन्स में जो हमें चाहिए होता है वो 90 मिलीग्राम डेली चाहिए होता है, अ, विटामिन सी, जबकि वहीं एडल्ट वीमेंस में ये हमें चाहिए होता है लगभग 75 मिलीग्राम के आसपास डेली। और प्रेग्नेंट वुमेन्स में इसकी मात्रा एट-, जो Requirement होती है वो होती है 85 मिलीग्राम की मात्रा में इसे डेली विटामिन सी चाहिए होता है। ये तो बात हो गई कि विटामिन सी क्या है और विटामिन सी की Daily Requirement क्या है। तो अब हम अपने अगर दूसरे पॉइंट की तरफ आते हैं, जो कि ये है कि आखिर हमारे शरीर में क्या इम्पोर्टेंस है विटामिन सी की, क्यों ज़रूरी होता है, इसका क्या रोल होता है, क्यों हमें चाहिए होता है विटामिन सी, एक एसेंशियल न्यूट्रिएंट क्यों है, क्या रोल दिखाता है ये। तो इसके बारे में ये कि एक्चुअली ये नेसेसरी होता है हमारी ग्रोथ डेवलपमेंट के लिए। हमारे ग्रोथ डेवलपमेंट में इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है, ये उसके लिए ज़रूरी होता है। इसके साथ साथ ही ये हमारे शरीर के टिश्यूज़, जो बॉडी टिश्यूज़ होते हैं, उन्हें रिपेयर करता है, उसके लिए ज़रूरी होता है। और ये कोलेजन की फॉर्मेशन करता है। आयरन के एब्जॉर्प्शन के लिए भी विटामिन सी की इम्पोर्टेंस है, तो ये इसके लिए भी ज़रूरी है। साथ ही साथ हमारे इम्यून सिस्टम के, हमारा जो शरीर का रोग प्रतिरोधक क्षमता है, हमारी इम्यून सिस्टम है, वो प्रॉपर फंक्शन करे, उसके लिए भी हमें विटामिन सी चाहिए होता है। आ, इसके साथ साथ अगर हमारे शरीर में कहीं पर कोई घाव हो जाता है, वुंड्स बन जाते हैं, तो उन वुंड हीलिंग के लिए भी चाहिए होता है, क्योंकि ये ऑलरेडी सारे बॉडी टिश्यूज़ की रिपेयर में आ, में इसका रोल होता है। इसके साथ साथ ही ये कार्टिलेज को, बोन्स को और टीथ को मेंटेन करने का काम करता है। कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ में इसके बहुत इंपॉर्टेंस है और जो है आई डिजीज़ेस में इसकी इंपॉर्टेंस है एंड स्किन रिंकलिंग के लिए, स्किन रिंकलिंग ना होने पाए, रिंकल्स ना पड़ने पाए स्किन पे, इसके लिए भी विटामिन सी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए विटामिन सी हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको कहीं घाव हो जाता है तो सारे शरीर की जो बॉडी टिश्यूज़ की जो रिपेयर है वो यही करता है। इसके साथ वुंड हीलिंग में काम करता है, ग्रोथ डेवलपमेंट में काम करता है, कार्डियोवास्कुलर डिजीजेज में इसका रोल है, स्किन रिंकलिंग के लिए एंड आई डिजीजेज में इसका रोल है। आयरन के एब्जॉर्प्शन के लिए भी विटामिन सी हमें चाहिए होता है, उसकी भी ज़रूरत होती है। और हमारे शरीर के इम्यून सिस्टम यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता के प्रॉपर फंक्शन के लिए भी विटामिन सी की ज़रूरत होती है। तो विटामिन सी एक तरीके से देखा जाए तो हमारे शरीर की एक बेहद ज़्यादा ज़रूरी ज़रूरत है, इसीलिए ये एसेंशियल न्यूट्रिएंट माना जाता है। तो ये तो बात हो गई कि आखिर हमारे शरीर में विटामिन सी की क्या ज़रूरत है, क्या रोल है, क्या इम्पोर्टेंस है। तो अब अपने आते हैं हम अगले पॉइंट की तरफ, जिसमें ये है कि किन लक्षणों को देखकर या साइन या सिम्टम्स को देखकर हमें ये पता चलेगा कि हमारे शरीर में विटामिन सी की डेफिशिएंसी हो रही है, यानी कि विटामिन सी की कमी हो जाने पर हमें अपने शरीर में कौन से लक्षण देखने के लिए मिलेंगे। तो देखिए इसमें क्या होगा, सबसे पहले तो आपने सुना ही होगा कि स्कर्वी नामक रोग हो जाता है विटामिन सी के डेफिशिएंसी से, जिसमें कि ब्रूजेस पड़ जाते हैं, ब्लू कलर के मार्क्स जैसे पड़ जाते हैं, गम्स से ब्लीडिंग होती है, जबड़ों से ब्लड आने लगता है, वीकनेस होती है शरीर में, थकान हो जाती है। तो ये तो ये चीज़ स्कर्वी नामक जो रोग हो जाता है ये धीमे धीमे डेवलप होता है। इसके जो लक्षण है वो लक्षण देख के आप कैसे पहचानेंगे, तो इसमें क्या होता है, रफ और बम्पी स्किन हो जाती है, यानी जैसे आपने देखा होगा एक्ने मुहासे होते हैं उसी के तरीके के बम्प्स बन जाते हैं आर्म्स पे, थाइस पे और बटक्स पे। यहाँ पर एक्ने के तरीके के छोटे छोटे बम्प्स बन जाते हैं। Cork screw shape body hairs हो जाता है। जो हेयर्स होते हैं वो कॉर्क स्क्रू के शेप के कॉइल जैसे हो जाते हैं, लेकिन ये ज़्यादातर डिटेक्ट नहीं हो पाता क्योंकि जैसे ये इस शेप में आते हैं ये फॉल हो जाते हैं, गिरने लगते हैं, तो उन्हें डिटेक्ट नहीं कर पाते इसके थ्रू हम। इसमें जो फिंगर नेल्स होते हैं, फिंगर नेल्स जो होते हैं वो स्पून शेप्ड हो जाते हैं, चम्मच के आकार के हो जाते हैं, और साथ ही साथ उसमें रेड स्पॉट्स या जो है वो लाइंस बन जाती हैं, रेड कलर के स्पॉट्स और लाइंस बन जाती हैं और स्पून के शेप में नेल्स हो जाते हैं। अगर ऐसे आपको नेल्स किसी के दिखाई देते हैं तो आप समझ जाइएगा कि उसमें विटामिन सी की डेफिशिएंसी हो रही है, उसके शरीर में विटामिन सी की कमी हो रही है। इसके साथ साथ इसकी डेफिशिएंसी में ड्राई और डैमेज स्किन हो जाती है। स्किन जो है वो बहुत ड्राई होने लगेगी, डैमेज जैसी हो जाएगी, ईजी ब्रूजिंग होगी, मतलब उसे कहीं पर भी ज़रा सा प्रेशर पड़ा नहीं कि वो नीले नीले चकत्ते पड़ने लग जाते हैं, क्योंकि इनकी जो क्या होता है इसकी डेफिशिएंसी से ब्लड वेसल्स वीक हो जाती हैं, जिससे ब्रूज ईजिली पड़ जाते हैं। इसमें वुंड हीलिंग जो है वो स्लो हो जाएगी। मैंने बताया था कि वुंड हीलिंग में इसका रोल होता है, अब इसकी डेफिशिएंसी होगी तो वुंड हीलिंग जो है इसकी घाव ईजिली जल्दी जो है भरेंगे नहीं, उनको हील होने में काफ़ी टाइम लगेगा। साथ ही साथ क्या होता है कि इसके अगर डेफिशिएंसी में जॉइंट पेन में जॉइंट पेन जो है सीवियर जॉइंट पेन करते हैं, और कुछ केसेस में तो ऐसा भी होता है कि जॉइंट में इंटरनल ब्लीडिंग हो जाती है, जिसकी वजह से वहाँ पे पेनफुल स्वेलिंग हो जाती है कुछ केसेस में जॉइंट में इसकी डेफिशिएंसी की वजह से। बोन्स जो हैं वीक और ब्रिटल हो जाती हैं और गम्स से यानी जबड़ों से जो है खून आने लगता है। हम जो टीथ होते हैं, दांत होते हैं, वो हिलने लगते हैं, ढीले पड़ने लगते हैं, हिलते हैं। और परसिस्टेंट आयरन डेफिशिएंसी अनीमिया, और कि उस पर्सन में कुछ ना होते हुए भी आपको लगातार आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया यानी कि खून की कमी आपको देखने के लिए मिलेगी। साथ ही साथ उस पर्सन को जो है फटीग रहेगा, थकान रहेगी उसे। ये चीज़ें लक्षण देखकर हमें पता चल सकता है कि बंदे में, पर्सन में जो है वो आ, विटामिन सी की डेफिशिएंसी हुई हुई है। तो क्या थे इसमें कि रफ और बम्पी स्किन मैंने बताया जो एक्ने की तरीके की बम्प्स बन जाते हैं, आर्म्स पे बनेंगे, हाथ पे, थाइस पे और बटक्स पे होंगे। कॉर्क स्क्रू शेप्ड हेयर्स होते हैं, जल्दी डिटेक्ट नहीं होते। और स्पून शेप्ड नेल्स हो जाएंगे, फिंगर नेल्स स्पून शेप हो जाएंगे और साथ साथ उनमें रेड कलर के स्पॉट या लाइंस मिलने लगेंगी। ड्राई और डैमेज स्किन हो जाएगी, ईजिली ब्रूज पड़ने लगेंगे, ज़रा ज़रा सी बात वीक और ब्रिटल इसकी जो बोन्स हो जाएंगी, वुंड हीलिंग स्लो हो जाएगी, साथ ही साथ में आ, क्या होगा, पेनफुल स्वोलन जॉइंट्स हो जाएंगे, कम से ब्लीडिंग होगी, टीथ लूज होने लगेंगे, आयरन डेफिशिएंसी अनीमिया हो जाएगा और फटीग यानी थकान रहेगी। तो इन लक्षणों को देखकर हमें समझ में आ जाएगा कि इसमें विटामिन सी की डेफिशिएंसी हो रही है और हमें विटामिन सी लेने की ज़रूरत है। तो ये तो बात हो गई कि हम किन लक्षणों से इसकी विटामिन सी की डेफिशिएंसी का पता करेंगे, लेकिन अब हम बात करते हैं कि जो आजकल COVID-19 पेंडेमिक कंडीशन में COVID-19 जो डिजीज़ है इसके ट्रीटमेंट के प्रोटोकॉल में विटामिन सी दिया जा रहा है, वो क्यों दिया जा रहा है, क्या वाकई ये ज़रूरी है और कितना ज़रूरी है, क्यों दिया जाता है इसको। तो इस बारे में एक्चुअल में ये बताया जाता है कि जो विटामिन सी होता है ये एक वाटर सॉल्युबल विटामिन होता है, जो कि माना जाता है कि सीवियर और क्रिटिकल इलनेस के केस में इसके बेनिफिशियल इफेक्ट होते हैं। ज़्यादातर जितनी भी सीवियर और क्रिटिकल इलनेस होती हैं उसमें इसका बेनिफिशियल काफ़ी अच्छा प्रभाव देखा जाता है विटामिन सी का, क्योंकि ये एक वाटर सॉल्युबल विटामिन भी होता है। ये एक एंटीऑक्सीडेंट भी है, फ्री रेडिकल स्कैवेंजर भी है, साथ साथ इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है। ये सेलुलर इम्यूनिटी को भी इन्फ्लुएंस करता है और वस्कुलर इंटीग्रिटी में भी इसकी इंपॉर्टेंस है। इस वजह से होता क्या है कि जो ह्यूमन बॉडी होती है उसमें अगर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की कंडीशन होती, कोई भी ऐसी डिजीज़ जिसमें स्ट्रेस की कंडीशन, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की कंडीशन होती है, वहाँ पर विटामिन सी दिया जाता है और ये सीरियस इन्फेक्शंस में, सेप्सिस के केसेस में इसको देते हैं। और क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जो सार्स है, कोविड COVID-19 इन्फेक्शन है, इसमें सेप्सिस हो जाती है, ARDS हो जाता है, एक्यूट रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम हो, हो जाता है। इसलिए यहाँ पर विटामिन सी को अधिक मात्रा में लेने की ज़रूरत होती है। जी हाँ, विटामिन सी बहुत ज़रूरी है COVID-19 के केसेस में। अब आ, ये आपके ऊपर है कि आप इसे आ, जो है बाहर से डाइटरी सप्लीमेंट के रूप में लेते हैं या फिर आप इसे अपनी डाइट में ही आप इसकी रिक्वायरमेंट पूरी कर लेते हैं। क्योंकि अब मैं आपको बताने जा रही हूँ इस कुछ ऐसी डाइट, कुछ ऐसी चीज़ें जिससे इसकी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है जो कि विटामिन सी रिच होते हैं। तो वो डाइट क्या है जिस जिसमें विटामिन सी की मात्रा ज़्यादा होती है, तो इसमें सबसे पहले आता है हमारा आंवला। जो आंवला होता है ये विटामिन सी रिच होता है। अगर आप दिन में दो से तीन आंवले भी खा लेते हैं तो आपके लिए विटामिन सी की आपको सप्लीमेंट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
गुआवा यानी अमरूद, इसमें विटामिन सी अच्छी मात्रा में होता है। कीवी नामक फ्रूट में विटामिन सी की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है, लीची में होती है। इसके साथ साथ लेमन यानी नींबू में होती है, ऑरेंज संतरे में, स्ट्रॉबेरी में, पपाया यानी पपीते में और ब्रोकली में जो है वो विटामिन सी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसके साथ साथ आपने बेल पेपर देखा होगा, जो लाल और पीली शिमला मिर्च होती है, उनमें, कॉलीफ्लावर गोभी में, फूल गोभी में और टोमेटोज़, इनमें विटामिन सी काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। तो अगर आपको विटामिन सी की डेफिशिएंसी लग रही है या अगर आपको लग रहा है कि आपको विटामिन सी लेने की ज़रूरत है, तो ज़रूरी नहीं कि आप डाइटरी सप्लीमेंट के रूप में इसे लीजिए, इसकी टैबलेट खाइए। आप ऐसे भी अपनी डाइट में इन चीज़ों को बढ़ाकर इसकी कमी को या इसकी रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकते हैं। और आ, मैंने हमेशा आप लोगों से यही कहा है कि हमारे पास बहुत सारी आ, किचन में हमारे चारों तरफ बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, डाइट है हमारी चीज़ें, जिसमें किसी ना किसी चीज़ की मात्रा अधिक अच्छी मात्रा में होता है, कुछ में कुछ चीज़ें कम मात्रा में होती हैं। बस हमें उनकी जानकारी चाहिए। और जैसे आपने देखा कि विटामिन सी जो हम फ्रूट्स खाते हैं, इनमें से बहुत सारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हम खाते ही हैं। अब अगर हमें विटामिन सी चाहिए तो हम इन्हें थोड़ा सा अच्छी मात्रा में ले लेंगे तो हमारी विटामिन सी की ज़रूरत ऐसे ही पूरी हो जाएगी और हमें डाइटरी सप्लीमेंट के रूप में इसे बाहर से नहीं लेना पड़ेगा। तो मैंने हमेशा आप लोगों से कहा है कि दिनचर्या बदलिए अपनी और आप स्वस्थ रह सकते हैं। और इसके लिए आपको क्या करना है, हमारे दिनचर्या के सुविचार की इस श्रृंखला से हमारे साथ जुड़े रहना है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही करिए, अगर आप इस तरह की अधिक जानकारी आगे भविष्य में चाहते रहते हैं। धन्यवाद।